डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो लेसन में आपको बताने वाला हूं मैं फॉर्मेशन ऑफ Adverbs. जी हां, English Grammar में किस तरीके से आपके Adverbs को आपको बनाना होता है, यही मैं आज आपको इस वीडियो लेसन में बताने वाला हूं। मैं आपको बताने वाला हूं कि किसी भी adjective के लास्ट में ly लगा दो तो जो नया वर्ड बनता है that is actually Adverb. अब क्वेश्चन उठता है sir what is adjective? Adjective in Hindi it's called विशेषण, जो किसी नाउन की विशेषता बताए। The word that qualify any noun is called adjective. वह शब्द जो किसी नाउन की विशेषता बताता है उसे हम विशेषण कहते हैं। अब यहां पर आपको यह समझना होगा कि विशेषण को हमें पहचानना कैसे है। तो मैं एक बहुत ही शानदार ट्रिक आपको बता रहा हूं जिससे आप किसी विशेषण को बहुत आसानी से पहचान सकते हो। विशेषण मतलब adjective जो कि कैसा से आंसर आए। जैसे मान लीजिए एक लड़का है, मैंने कहा वो लड़का कैसा है, तो आपने कहा सर लड़का है ना क्लेवर है। क्लेवर है मतलब लड़का कैसा है, चालाक है। लड़का कैसा वाइज है, वाइज है मतलब कैसा है, समझदार है। लड़का कैसा है, दयालु है, दयालु मतलब काइंड है। लड़का कैसा बेवकूफ है, बेवकूफ है मतलब फुलिश है। लड़का कैसा तेज है मतलब क्विक है। लड़का कैसा है बोले ईमानदार है मतलब ऑनेस्ट है। लड़का कैसा है तो बोले बहादुर है, बहादुर है मतलब ब्रेव है। तो इस तरीके से देखो यहां पर जितने भी शब्द मैंने लिखे हैं या जो भी वर्ड यहां पर कैसे के आंसर से आ रहे हैं वो सारे वर्ड आपके adjective हैं। आप देख सकते हैं एंड तक जितने भी शब्द लिखे हुए हैं, clever, wise, kind, foolish, quick, honest, brave, beautiful. मैंने कहा लड़की कैसी है तो आपने कहा सुंदर है। लड़का कैसा है अभी तो बोले बिजी है। वो कैसा है तो बोले एंग्री है। कैसा है स्लो है। कैसा है बैड है। कैसा है काम है। कैसा है केयरफुल है। कैसा है केयरलेस है। कैसा है सर्टन है, निश्चित है। कैसा है करेक्ट है। कैसा है क्यूरियस है। कैसा है ईगर है। ईगर एंड क्यूरियस दोनों का मतलब होता है जिज्ञासु, है ना, उत्सुक। कैसा है इजी है। मैंने कहा कैसा क्वेश्चन है। अब ऐसा नहीं कि लड़का है लड़की है, कुछ भी हो सकता है। मैंने कहा क्वेश्चन कैसा है तो क्वेश्चन इजी है, क्वेश्चन चीफ है, क्वेश्चन प्रोबेबल है, टेरिबल है, जेंटल है, बेसिक है, इकोनॉमिक है, कंटिन्यूअस है, क्रेजी है, पावरफुल एंड स्पीडी है। Dear students, all these 30 words that I have spoken are actually adjective. Now we are going to use ly with them. हम इनके साथ में यूज करने वाले हैं ly, और ly जैसे ही हम इनके साथ यूज करेंगे they will no more adjective. Now they are going to be adverb. अब ये बन जाएंगे आपके Adverb, और कैसे बनेंगे वो देखो। क्लेवर में हमने ly लगाया तो आपका वर्ड बना क्लेवरली। अब क्वेश्चन उठता है इन दोनों को यूज कैसे करें, तो उसके लिए मैं आपको यहां पर बता रहा हूं कुछ सेंटेंसेस। जैसे मैंने कहा Ravi is a clever boy, Ravi एक क्लेवर लड़का है, चालाक लड़का है, राइट। तो ये मैंने आपसे बोल दिया। अब यहां क्लेवरली को यूज करना है तो क्लेवरली को हम कैसे यूज करेंगे। जैसे मैंने कहा she is, या बोल सकते हैं she answered every question cleverly. उसने सारे क्वेश्चंस के आंसर कैसे दिए? क्लेवरली दिए। क्लेवरली दिए मतलब बड़ी ही चालाकी के साथ, बड़ी ही समझदारी के साथ दिए। तो she answered every question cleverly. ऐसे देखो वाइस, मैंने कहा I like to meet wise people, मुझे समझदार लोगों से मिलकर अच्छा लगता है। I like to meet wise people, मुझे समझदार लोगों से मिलना अच्छा लगता है। I like to meet wise people. और वाइसली समझदारी से, you should do your work wisely, आपको अपना काम समझदारी से करना चाहिए। तो मैं आपको यह बताना चाहता हूं स्टूडेंट्स की Adverb जो होती है वर्ब की विशेषता बताती है, वर्ब को क्वालिफाई करने का काम करती है, और जो आपका adjective होता है ये आपके नाउन को क्वालिफाई करने का काम करता है, राइट। अब आपको करना क्या है, ये जो थर्टी वर्ड्स यहां पर लिखे हैं, इन थर्टी वर्ड्स की मदद से जो थर्टी Adverb बन रही है इनके सेंटेंसेस बोलना है। पहले इसका सेंटेंस बोलना है, फिर इसका सेंटेंस बोलना है। इससे आप जो अपनी बेसिक इंग्लिश में adjective और Adverb को कैसे यूज करते हो इसकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस कर लोगे। क्योंकि मेरा ऐसा पर्सनली मानना है कि जब आप इस तरीके से चीजों को समझ के स्टडी करते हो, जब आप इस तरीके से चीजों को देखते हो, then you realise कि यार चीजें बड़ी ही आसान है, ईजी है। देखो मैं आपको बताता हूं आपको कैसे इसको करना है। तो हम काइंड से स्टार्ट करते हैं। मैंने कहा he is a kind boy, वह एक दयालु लड़का है। He does his work kindly, वो बड़ी ही दया से अपना काम करता है, है ना। बोलते ना काइंडली एक्सेप्ट माय प्रपोजल, दया से या कृपा से मेरा जो प्रपोजल है वो एक्सेप्ट कर लीजिए, है ना, इस तरीके से। फुलिश मतलब होता है बेवकूफ, he is a foolish boy, he did his work foolishly. The next, quick, he is very quick, his service is very quick, उसकी सेवा कैसी बहुत ही क्विक है। He does his work quickly, he came quickly, he spoke quickly, he went there quickly, वो कैसे वहां गया? क्विकली गया, तेजी से गया। ऐसे ही Ravi is an honest boy, Ravi की ईमानदार लड़का है। Ravi does his work honestly, Ravi अपना काम ईमानदारी से करता है। She is a brave girl and she fought against foreigners bravely, वह विदेशियों के खिलाफ बहादुरी से लड़ी। जिसमें कहूं कि, uh, the queen of Jhansi fought against Britishers bravely, है ना। तो जो झांसी की रानी है वो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट ब्रेवली लड़ी, ब्रेवली लड़ी मतलब बहुत ही बहादुरी से लड़ी। इसी तरीके से ब्यूटीफुल, मैंने कहा your speech is very beautiful, आपका भाषण बहुत ही सुंदर है। And you have given speech beautifully, आपने जो स्पीच दी है वो किस मैनर में दी है? ब्यूटीफुली दी है, मतलब बहुत ही सुंदरता के साथ में आपने स्पीच दी है। ऐसे ही है बिजी एंड बिजिली, बिजी मैंने कहा he is a busy guy, don't disturb him, and he did his work busily, उसने बड़ी व्यस्तता से अपने काम को किया। He is a angry young man, ठीक है, आपको याद हो तो अमिताभ बच्चन की जो पुरानी मूवीज थी जिसमें उसने, अ, जिसमें उन्होंने काफी काम करना स्टार्ट किया था, तो वो एंग्री यंग मैन के नाम से उनको जाना जाता था। तो angry young man, he is a angry young man, तो एंग्री यहां पर क्या है? Adjective, but she is talking angrily, वो गुस्से से बात कर रही है। She is talking angrily, वो गुस्से से बात कर रही है। She should not talk angrily, उसे गुस्से से बात नहीं करना चाहिए, है ना। ऐसे ही देखो slow and slowly, bad and badly, calm and calmly, careful and carefully, careless and carelessly.
He is a careless boy, he did his work carelessly, you know, it's certain that I will go there, ये निश्चित है कि मैं वहां जाऊंगा। It is certain that I will go there, I will certainly help you, I will surely help you, I will definitely help you. और ऐसा नहीं कि आप सर्टनली यूज करें, सर्टनली के बदले एक और वर्ड यूज होता है श्योरली, आप श्योरली यूज कर सकते हैं। श्योरली के स्थान पर आप मान लीजिए एक और वर्ड यूज होता है डेफिनेटली, आप डेफिनेटली यूज कर सकते हैं। तो डेफिनेटली, सर्टनली एंड श्योरली तीनों का मतलब होता है निश्चित ही। ये तीनों वर्ड जो है एक ही मीनिंग को कैरी करते हैं। ऐसे नेक्स्ट वर्ड है आपका करेक्ट। करेक्ट मतलब क्या होता है? सही। करेक्ट में एलवाई लगेगा तो हो जाएगा करेक्टली। जिसमें मैंने कहा you are saying correctly, I accept it, आप सही बोल रहे हैं, मैं इस चीज को मानता हूं। तो करेक्टली आप बोल रहे हैं मतलब यू आर सेइंग करेक्टली, और आप करेक्ट हैं, you are correct and you are saying correctly, आप सही बोल रहे हैं। So what I am telling you dear students कि आपको करनी है अच्छे से अच्छी प्रैक्टिस। इसी तरीके से स्टूडेंट्स हमको इन सबकी प्रैक्टिस करनी है, सबको बनाना है। देखो correct, your answer is correct, your answer is correct मतलब आपका आंसर सही है, and you are answering correctly मतलब आप सही तरीके से आंसर कर रहे हो। शी इज लुकिंग ईगर, वो कैसे दिखाई दे रही है? उत्सुक दिखाई दे रही है। And she asked me a question eagerly, उसने बड़ी उत्सुकता से मुझसे एक प्रश्न पूछा। ऐसे ही easy and easily, cheap and cheaply, probable and probably, ये बहुत यूज होता है प्रोबेबली, है ना, संभावित जिसको हम कहते हैं। Terrible and terribly, gentle and gently, you have to touch it gently, आपको बड़े ही जेंटली इसको टच करना है, मतलब कैसे मैनर में टच करना है, in a very gentle manner you have to touch it. ऐसे ही बेसिक से बना है बेसिकली, इकोनॉमिक से बना इकोनॉमिकली, कॉन्टिन्यूस से बना है कंटिन्यूसली। जैसे मैंने कहा this is the continuous process, this is the continuous process, ये एक कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है, लगातार प्रोसेस है। And she is speaking continuously, वो लगातार बोल रही है, तो स्पीकिंग कॉन्टिन्यूसली, स्पीक कॉन्टिन्यूस नहीं बोलोगे। अगर आप ये कहते हो कि भाई शी इज स्पीकिंग कॉन्टिन्यूस, तो गलत हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं कि हम लोगों ने यहां पर आज फॉर्मेशन ऑफ वर्ड्स को बहुत अच्छे से समझा, सारे के सारे वर्ड को डिटेल में समझा और हम Adverb को बनाते कैसे वो भी समझा। साथ ही हम लोगों ने देखा the difference between adjective and adverb, because this is very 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 important to know the exact difference between these two, and I have explained you everything. अब आप मुझे कमेंट करके बताओ कि क्या आप adjective और Adverb के बीच में डिफरेंस को समझ पाए हो? क्या आप इन डिफरेंसेस को अपने प्रैक्टिकली स्पोकन में यूज कर पा रहे हो? अगर कर पा रहे हो तो आप मुझे कमेंट करके बताओ कि yes sir, we are able to use all this expression in our language practically. यहां पर जो वर्ड प्रैक्टिकली मैंने बोला, this is also an adverb. तो इसीलिए अपनी लिसनिंग को बढ़ाओ और अपने नॉलेज को बढ़ाओ। चलिए स्टूडेंट, मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में कुछ अच्छे कंटेंट के साथ में। Till then tata bye, have a good day.